और इस वक्त एक और बड़ी खबर Delhi के पीतमपुरा इलाके से आ रही है, जहाँ आग लगी है। मधुबन चौक की शिवा मार्केट के एक शोरूम में आग लगी है। अचानक लगी आग से करोड़ों का सामान जलकर खाक हुआ है। दमकल की 16 गाड़ियों ने आग पर काबू पा लिया है। भीषण आग में सभी को सुरक्षित बाहर निकाला गया है। आग किस वजह से लगी अब तक पता नहीं चल पाया है। ये देखिए, आग जब लगी इस शोरूम में तो कितनी ज्यादा भयंकर आग थी। 16 गाड़ियां दमकल की बुलानी पड़ी। और ये पूरा शिवानगर की ये जो मार्केट है, शिवा मार्केट है ये मधुबन चौक पर, यहाँ ये पूरा शोरूम आग की लपटों में धू धू कर जल रहा है और अंदर रखा करोड़ों का सामान जलकर राख हो गया। आइए घटनास्थल से वाजिद अली न्यूज़ नेशन संवाददाता की एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
राजधानी Delhi के पीतमपुरा के मधुबन चौक के अंदर बनी हुई शिवा मार्केट के अंदर अचानक से आग लग गई। आग जो है एक शोरूम के अंदर लगी थी। ये शोरूम जो है डेकोरेशन लाइट का शोरूम है। काफ़ी बड़ा जो शोरूम है ये हुआ करता था। आप देख सकते हैं अब इसकी हालत जो है ये खंडर में तब्दील हो चुकी है। ये आग जो है बीती रात को करीब साढ़े आठ बजे के आसपास लगी थी और जब दमकल विभाग की गाड़ियों को बुलाया गया तो लगभग 16 दमकल की गाड़ियां मौके पर पहुंची और इस आग को बुझाने के लिए दमकल विभाग को घंटों मशक्क़त करनी पड़ी। ये आग इतनी भयंकर थी कि इसके चपेट में जो है आसपास की जो बिल्डिंग है वो भी इसकी चपेट में आ गई। साथ ही साथ जो है जो शोरूम के नीचे जो गाड़ी खड़ी हुई थी आप उसकी भी हालत देख सकते हैं कि वो भी इसकी चपेट में आने से पूरी तरह से नष्ट हो चुकी है। आसपास के लोगों की माने तो उनका कहना है कि जिस वक्त ये आग लगी थी उस वक्त जो है शोरूम बंद था और बंद शोरूम के अंदर जो है ये आग लगी थी, जिसके चलते जो है किसी के हताहत होने की तो कोई ख़बर नहीं है, लेकिन इस आग के अंदर जो है करोड़ों का नुकसान जो है उसका होने का अनुमान बताया जा रहा है। गनीमत तो यह है कि इसमें किसी के हताहत होने की कोई ख़बर नहीं है, लेकिन करोड़ों का जो माल रखा हुआ था वो जलकर राख हो गया है। फिलहाल जो है इस पूरे मामले के अंदर जो है पुलिस भी जांच कर रही है और बिल्डिंग की हालत की अगर बात करें तो पूरी खंडर में तब्दील हो चुकी है। फिलहाल जो है कूलिंग का काम चल रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट पवन तिवारी के साथ वाजिद अली, न्यूज़ नेशन, Delhi.